करते हैं सबसे पहले हमको जो भी एग्रिगेट की फ्रेम है उसके उपर से वेट हटा लेना है वेट हटाने के बाद वेट हटाने के बाद यहाँ पर जो मेरी उंगली है मैक्शिमम वेट मिनिमम वेट एर वेट तीनों वेल्यू को जीरो कर देना है actual weight में आपको zero करने के लिए tear weight का बटन दबाना पड़ेगा तो ये दो number वाला tear weight start off है उसको दबाना है तो यहाँ पर उपर में message आएगा calibration over अब हम calibration start करते है calibration सबसे पहले calibration start का बटन दबाते है उसके बाद उपर में message आता है put minimum weight तो हमको ये तीन number वाला minimum weight start का बटन दबाना है तो ये बटन हम दबा रहे हैं अभी ये message आया put maximum weight तो इस time हमको जो हमारा aggregate frame है जो load shell की frame है वहाँ उसके उपर weight रखना है जो भी हमारे पास weight पड़ा है example के 500 kg, 1000 kg, 300 kg जो भी पड़ा है minimum हमको 50% weight रखना है जो भी हमारा plant है, plant की capacity के इसाब से अभी हमने weight रख दिया है और हमारा count ये plus हो गया है अभी हमारा weight रखना हुआ है frame के उपर और हम यहाँ पर weight लिख देते हैं कि हमने कितना weight रखा है उसके उपर यहाँ weight लिख देते हैं हमने उसके उपर 100 kg weight रखा है तो 100 kg यहाँ लिखने के बाद हम उसको यहाँ पर यह बटन दबा देते हैं तो हमारे यहाँ पर weight दिखाने लगेगा ये वाला weight मतलब कि हमारा calibration हो गया है और उपर में message आ गया है calibration over चलो, good bye